नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube चैनल पे। आज इस वीडियो में आपको excel के कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिक्स बताने वाले हैं जो कि आपको बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। और ये मैं 100% कहूँगा कि अगर आप डेटा एंट्री का काम कर रहे हैं या डेटा मैनेज का काम कर रहे हैं तो आपके लिए ये सबसे महत्वपूर्ण वीडियो है excel का, क्योंकि ऐसे चीज़ें आपको ज़्यादा यूट्यूब पे नहीं मिलेंगी, बहुत कम मिलेंगी, या अगर आप उसको सर्च करेंगे तो आपको उससे रिलेटेड नहीं मिलेंगे। लेकिन आज इस वीडियो में हम आपको सारे प्रोसेस बताने वाले हैं कि आप excel में क्या आपको करना चाहिए अगर आप excel एक्सपर्ट हैं या आप डेटा मैनेज का काम करते हैं या डेटा एंट्री का काम करते हैं। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे पास कुछ यहाँ पे व्हीकल के यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर है और साथ में यहाँ पे जो भी हमारे काम हुए हैं ये कुछ डेटा है। अगर दोस्तों इस डेटा को अगर हम क्या करते हैं कि अगर गलती से अगर हमें क्या करना है कि ये जो यहाँ पे सना वाला है, मान लीजिए इसका हमें डेटा देखना है या हमें यहाँ नीचे कहीं लिखना है कुछ नाम, मान लीजिए यहाँ पे हमें नाम लिखना है, अब यहाँ पे कुछ दूसरा डिटेल लिखना है और यहाँ पे कुछ दूसरा, तो अगर मैं कह दूँ कि आपको नेम वाले कॉलम में लिखना है तो आप क्या करेंगे, आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि नेम वाला कॉलम तो किस वाले में आपको सही दिखेगा नहीं। तो आप नॉर्मल ऊपर जाएंगे और ऊपर जाने के बाद आप इस तरीके से क्लिक कर कर आप देखेंगे कि हाँ ये हमारा नेम वाला कॉलम है। या आप अगर आपको जो C N I C number इस पर क्लिक कर कर ये चेक करेंगे कि ये हमारा जो कॉलम है। तो इस तरीके से आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी और आपको डेटा एंट्री करने में भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। तो आप इसको कैसे सही कर सकते हैं कि जो आपका यहाँ पे पहला लाइन है ये होल्ड रहे यानी रुका रहे और बाकी के जितने सारे हैं वो यहाँ पे स्क्रॉल करने पे बिल्कुल इजी तरीके से रुका रहे, यानी स्लाइड करने पे यहाँ पे आपका रुका रहे। तो आप कैसे इसको कर सकते हैं, चलिए आपको बताते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है कि जिसको आपको होल्ड करना है, जिस भी आपको हेडर को आपको इस तरीके से ऐसे सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों सेलेक्ट करने के बाद आपको जाना है रिव्यू वाले ऑप्शन में, और रिव्यू वाले ऑप्शन में आप जाएंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन ढूंढना होगा जो कि आपको हम दिखा देते हैं। तो अगर इसमें नहीं मिलेगा तो आपको जाना है व्यू में। अब ये ऑप्शन कौन सा है आपको मिले, मिलेगा यहाँ पे freeze panes, इसमें आपको क्लिक करना है और यहाँ पे देखिए तीन ऑप्शन मिलेंगे। freeze panes यहाँ पे आपको अनलॉक करने के लिए, अगर आप रो पे अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पे रो पे अप्लाई कर सकते हैं, कॉलम पे अप्लाई करना चाहते हैं तो कॉलम पे। तो हम अप्लाई करने वाले हैं रो पे क्योंकि ये हमारा रो है। तो रो पे जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारा अप्लाई हो गया है। अब पता कैसे चलेगा, जब आप स्क्रॉल करेंगे तो ये जो आपका ऊपर वाला रो है ये आप स्क्रॉल करेंगे तो यहीं पे रहेगा, बाकी सारा जितना है आपका डेटा स्क्रॉल होगा, जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं।
तो दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि कितना इंपॉर्टेंट होता है। इस तरीके से आप स्लाइडिंग यहाँ पे इजी तरीके से इसको होल्ड कर कर रख सकते हैं, बाकी आप डेटा एंट्री कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि ये नेम वाला है, जेंडर वाला है या कॉन्टैक्ट नंबर है, तो ये सारा आप देख सकते हैं। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा जरूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि ऐसे वीडियो आपको मिलते रहेंगे।